Hello friends, welcome to the Devgun classes, the educational and professional classes for all. Government exam की प्रिपरेशन करने वाले कैंडिडेट्स हों या स्कूल के स्टूडेंट हों, हमारा ये चैनल जो है दोनों के लिए इक्वली बेनिफिशियल है, क्योंकि NCERT का रेफरेंस है, सारे पॉइंट जो है NCERT के ही इंक्लूड किए गए हैं, तो ये सभी के लिए बहुत ज़्यादा ही बेनिफिशियल है। हम जो है क्लास 6 का चैप्टर 11 जिसका नाम है Light Shadow and Reflection कर रहे थे। लाइट के बारे में हम पढ़ चुके हैं, आज जो है हम Shadow के बारे में पढ़ेंगे कि Shadow का फॉर्मेशन नहीं कैसे होता है। अगर इससे पहले की वीडियो आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो ये लाइट तो हम पढ़ चुके हैं, किसी चीज़ पर लाइट पड़ती है तो हम ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। ऑब्जेक्ट की खुद की लाइट से भी हम उसे देख सकते हैं, या उसकी खुद की लाइट नहीं है तो हम जो आर्टिफिशियल लाइट का यूज़ करके उस ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं। ये हमारा देखने का फंडा हो गया, ठीक है। अब Shadow का फॉर्मेशन कैसे होता है, Shadow क्या होती है, चलिए देखते हैं। A shadow is a space where light from a light source is blocked by an opaque object. Shadow के बनने के पीछे का फंडा क्या होता है, मान लो लाइट आ रही है और लाइट के सामने, लाइट के रास्ते में कोई ऐसी चीज़ रख दी है जो ओपेक है। ओपेक है तो अपने आर पार वो लाइट को गुजरने नहीं देगी, यानी कि लाइट को क्या करके रख लेगी, ब्लॉक करके रोक लेगी, ठीक है। तो लाइट को ब्लॉक कर देंगे तो क्या होगा, ऑब्जेक्ट के पार वो चीज़ लाइट नहीं जा पाएगी, जिससे कि क्या होगा कि ऑब्जेक्ट उस ऑब्जेक्ट को का जिसने लाइट को रोका है उसका जो है एक इमेज बन जाएगा, ठीक है। उस इमेज को हम Shadow बोलते हैं, ठीक है। A shadow is form when a part of a light is block by the object. जब लाइट ब्लॉक हो जाती है तो Shadow बनती है। If all the light is block by the object then there will be will not be any shadow. अगर लाइट कंप्लीटली ब्लॉक है, यानी कि पूरी पूरी रुक रही है, तो Shadow नहीं बन पाएगी। देखिए क्या फंडा है, मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इस पर लाइट पड़ रही है तो इस पर ना गुजर के क्या हो जाएगी, लाइट जो है स्कैटर्ड हो जाती है। इससे क्या होगा, जितने एरिया से लाइट नहीं जा पा रही है उस एरिया का जो है पीछे क्या बन जाएगा, इमेज बन जाएगा, ठीक है। बट अगर लाइट जो है पूरे तरीके से ब्लॉक हो गई है, यानी कि ये जो ऑब्जेक्ट बिल्कुल ही लाइट को कहीं नहीं जाने दे रहा है, तब तो कम्प्लीटली अंधेरा ही हो जाएगा, कुछ भी क्या इमेज फॉर्मेशन नहीं होगा, ठीक है। Shadow of a different type object may have similar shape as the amount of the light they may be blocked is same. कहते हैं कि अगर कुछ ऑब्जेक्ट जो है, Shadow जो है डिफरेंट टाइप ऑफ ऑब्जेक्ट का लगभग सेम बन सकता है। कैसे, मान लो कि कोई ऑब्जेक्ट है इसी शेप में है, बट ये बॉक्स हो सकता है, ये मैचस्टिक हो सकती है, कुछ और कोई अल, अलग इक्विपमेंट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। बट जब इन पे लाइट पड़ेगी ना तो इनका जो फॉर्मेशन होगा सबका एक जैसा ही दिखाई देगा, आपको क्लियर नहीं हो पाएगा कि कौन सी ऑब्जेक्ट क्या चीज़ है, तो सेम ऑब्जेक्ट, अलग अलग ऑब्जेक्ट पे अगर लाइट पड़ती है तो उसका जो फॉर्मेशन होता है Shadow का वो सेम हो सकता है, ठीक है। Shadow can not occur in dark room. अंधेरे कमरे में लाइट, जहाँ लाइट नहीं है वहाँ पे Shadow नहीं बनेगी। मैंने अभी बताया Shadow को बनने के लिए कुछ पार्ट लाइट का होना चाहिए। And absence of opaque object, object के Shadow की फॉर्मेशन के लिए दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। पहला, या तो एक तो आपकी लाइट हो, दूसरा आपका जो है ओपेक ऑब्जेक्ट हो जो लाइट को रोक सके, ठीक है। और हमेशा याद रखिएगा जो लाइट बनती है ना, जो लाइट से जो Shadow बनती है वो हमेशा ही ब्लैक एंड वाइट होती है, ऑब्जेक्ट का कलर कुछ भी हो। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी Shadow बन रही है, इसकी Shadow बन रही है, अलग अलग चीज़ की Shadow अलग अलग बन रही है, ठीक है। अगर ये चीज़ों का जो स्ट्रक्चर सेम टाइप का कुछ इस टाइप का होता है, सबके जो Shadow है सेम बनती, और Shadow जो है ग्रे देखोगे या ब्लैक देखोगे, ऐसे ही आप देखेंगे हमेशा, ठीक है। चलिए pinhole camera, pinhole camera क्या है? पिनहोल कैमरा का फंडा जो है आप देखेंगे जो हम लोग कैमरास वगैरह यूज़ करते हैं उसके अंदर यही मैकेनिज्म होता है, ठीक है। कैमरे में जो चीज़ें हम रिकॉर्ड करते हैं जो वो पिनहोल कैमरा वो इसी मैकेनिज्म पे वर्क करता है, ठीक है, सिंपल कैमरे के मैकेनिज्म पे। अब pinhole camera is a simple camera without lens. It is in the shape of box. One of the side has a small hole and it produces an inverted image of the outside world at one side. एक बॉक्स है, ठीक है, उस बॉक्स के एक साइड पे होल बना हुआ है, उस होल से जो भी ऑब्जेक्ट अंदर की तरफ दिखाई देगा वो इन्वर्टेड दिखाई देगा और वो कैप्चर हो जाएगा। यही कैमरे का फंडा है, ठीक है। The box should be painted black, box जो है अंदर से ब्लैक होनी चाहिए, ठीक है। From outside and inside for better clarity, अंदर से भी और बाहर से भी, ताकि क्लैरिटी जो है अच्छी आए इमेज की, क्योंकि ब्लैक जो है वो लाइट को अच्छे से ऑब्जर्व कर पाता है, ठीक है। The object whose image is to be seen should be in bright light, और जिस ऑब्जेक्ट की इमेज बननी है वो लाइट में होनी चाहिए, अच्छे से लाइट में। Small hole sharp the sharper the image, hole जितना स्मॉल होगा वो इमेज इतनी ही शार्प बनेगी, ठीक है। Temporary black white image are form on the screen, ठीक है, ब्लैक एंड व्हाइट इमेज बनेगी। If a tracing paper is use, permanent colour and image can be obtain using photographic instead of tracing paper, ठीक है। तो ट्रेसिंग पेपर हम बॉक्स के अंदर लगा देंगे तो उसके ऊपर इमेज का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। तो ये तो हमारा नॉर्मल चीज़ हो गया। वहीं अगर हमें कैमरे की पर्पज से यूज़ करना है तो हम क्या करेंगे, एक आपका होता है फोटोग्राफिक फिल्म होती है, ट्रेसिंग पेपर की जगह हम फोटोग्राफिक फिल्म का यूज़ करते हैं उस जगह पर, तो इमेज जो है उस फिल्म पर पड़ती है, तो जिससे जो क्या होता है आपकी जो इमेज है कैप्चर हो जाती है, ठीक है।
तो देखिए एक बार आपको यहाँ डायग्राम में दिखा देती हूँ मैं। देखिए यहाँ पे एक बॉक्स लिया हुआ है, ठीक है, बॉक्स के अंदर फिर एक और बॉक्स, एक बड़ा बॉक्स, उसके अंदर छोटा बॉक्स, आप ये देख रहे होंगे ये लिया हुआ है, ठीक है। अब क्या किया, अंदर वाले बॉक्स के इधर पर ट्रेसिंग पेपर लगा हुआ है, बाहर वाले बॉक्स के ऊपर छेद किया हुआ है, ठीक है। यहाँ से आप देखने
इस साइड आप देखेंगे ये एरिया जो है अपर बॉक्स का भी और इंटरनल बॉक्स का भी जो है वो खुला हुआ है, ठीक है। तो क्या होगा, फंडा क्या है, आप देखेंगे मान लीजिए यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है यहाँ पे, ठीक है, तो इस पे लाइट पड़ रही है, तो वो लाइट जो है पिन होल से इस ट्रेस पेपर पे इमेज फॉर्म हो जाएगी, ठीक है। इस साइड से ये पर्सन जो है इसको यहाँ देख सकता है, ठीक है। वहीं कैमरे में ही ये फंडा है, क्या है कि यहाँ पे जो है क्या रख दिया जाता है, फिल्म स्ट्रिप रख दी जाती है, जो क्या करता है यहाँ की इमेज को अपने इस पे कैप्चर कर लेता है, ठीक है। यहाँ से पर्सन चेक कर रहा है कि इमेज अच्छे से फॉर्म हो रही है कि नहीं। तो यही आपका जो पूरा फंडा है कैमरे का है, नॉर्मल कैमरे का विदाउट लेंस वाला, ठीक है। यहाँ पे भी देखिए ये एक ट्री है, ये आपका पिन होल कैमरा है, इसकी इमेज जो है अंदर बन रही है। और एक चीज़ जो मैंने आपको नहीं बताई है वो ये है कि जो इमेज है उसका जो, सॉरी, ये जो ऑब्जेक्ट है उसका जो इमेज का फॉर्मेशन होगा वो इन्वर्टेड होगा, यानी कि उल्टा बनेगा, ठीक है, अपसाइड डाउन और डाउन साइड अप हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए इस इमेज में आप देखेंगे कि ये एक नेचुरल पिन होल कैमरा दिख रहा है आपको। क्या है, ट्री जो है एक पिन होल कैमरे का काम कर रहा है, ठीक है। सन की जो खुद की लाइट है, सन रिफ्लेक्ट होके ये जो पिन होल कैमरा के अंदर जो ये स्पेस, ट्री के जो स्पेस दिखाई दे रहा है, वहाँ से आप देखेंगे कि सन की जो है यहाँ ग्राउंड पे इमेज बन रही है छोटे छोटे छेदों से बहुत सारे सन की, क्योंकि बहुत सारे पिन होल, बहुत सारा स्पेस है ट्री के बीच में, तो हर स्पेस से एक एक सन की क्या होगी, इमेज बनेगी। तो ये हमारा नेचुरल पिन होल कैमरा है, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपका कैमरे का फंडा। अब देखिए लाइट के साथ जुड़ी हुई कुछ चीज़ें हैं वो आपको मैं बता दूं। देखिए क्या है, light travels always in a straight line. Light जो है हमेशा सीधा चलता है स्ट्रेट लाइन में, ठीक है। आप यहाँ पे इमेज में देख रहे होंगे कि ये एक कैंडल है, इस कैंडल से जो फ्लेम निकल रही है, एक सीधी रॉड ली गई है। ये पर्सन यहाँ से देख रहा है अपनी आईज से, तो सीधी रॉड से इसको ये लाइट दिखाई देगी एकदम सीधी। क्यों? क्योंकि इमेज जो लाइट है वो सीधी पड़ रही है उसकी आंखों पर। वहीं अगर हमने सेंटर से इस इमेज को बैंड, इस पाइप को बैंड कर दिया, तो ये पर्सन जो है ये एबल नहीं होगा इस लाइट को देखने के लिए, क्योंकि बैंड हो गई है और लाइट कभी भी बैंड होके ट्रेवल नहीं करती, ठीक है। Blocking of such straight moving light, जो ब्लॉक कर दिया जाता है लाइट को,
By opaque object result in shadow. Shadow can't form if the light ray do not travel in a straight line. और Shadow भी नहीं बनेगी क्योंकि स्ट्रेट लाइन से जब लाइट ट्रेवल होगी तभी तो Shadow हम देख पाएंगे। तो ये आपका एक फिनोमेना था कि लाइट जो है हमेशा एक स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है, ठीक है। अब देखिए मिरर जो है, जो हम मिरर का यूज़ करते हैं उसका फंडा क्या है, उस पर जो Reflection आती है वो कैसे आती है देखेंगे। लाइट वेव्स जो है आपकी वो स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है, ठीक है। तो लाइट वेव्स में change their direction upon striking a surface. जब भी लाइट जो है, लाइट स्ट्रेट आती है, लेकिन जब वो किसी सरफेस से टकराएगी तो वो जो है क्या करेगी, वापस बैक हो जाएगी। तो ये जो वापस बैक हो रहा है वो यहाँ पे क्या बनाएगा, वो क्या इस पर यहाँ पे कोई पर्सन है उसको इमेज दिखाएगा, ठीक है। यानी कि लाइट पड़ी, रिफ्लेक्ट बैक हो गई और इस रिफ्लेक्ट ने पर्सन के आईज में क्या कर दिया, इमेज बना दिया, ठीक है। तो एक बार आप यहाँ पर देखेंगे क्या है, लाइट वेव्स में change their direction upon striking a surface. किसी भी सरफेस पे स्ट्राइक करती है लाइट तो उसको अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेता है, जिसे हम Reflection कहते हैं, ठीक है। Mirror is an object which reflect light. तो मिरर एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसके ऊपर लाइट पड़ती है तो लाइट को रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। Shiny and polish surface usually act as a mirror. कोई भी आप सरफेस ले लो, शाइनी है, चमकीला है, पॉलिश किया हुआ है, तो वो हमेशा क्या करेगा, इस पर जो लाइट पड़ेगी उसको रिफ्लेक्ट करेगा, ठीक है। ड्यू टू Reflection, Reflection की वजह से ही क्या होता है, इमेज बनता है, ठीक है। Mirror change the direction of the light falling on it. देखिए क्या चीज़ है, मैं आपको यहाँ दिखाती हूँ। अब इस पर्सन को देख रहे हैं, ये अपनी इमेज को शीशे में देख पा रहा है, अपने Reflection को देख पा रहा है। कैसे देख पा रहा है, तो देखिए कि जहाँ पर ये पर्सन प्रेजेंट है वहाँ पे लाइट है रूम में, वो लाइट जो है इस मिरर पे आ रही है और मिरर पे आने के बाद क्या है, ये लाइट रिफ्लेक्ट होके इस पर्सन के आईज पे जा रही है। तो इससे क्या हुआ, इस पर्सन की आईज में Reflection बन गया इसके खुद के इमेज का, इसके खुद का। तो इसको इस मिरर के ऊपर इमेज दिखाई दी अपनी, एक्चुअली में उसके आईज पे बनी, लेकिन उसको फील हुआ कि वो मिरर पे बन रहा है। तो ये फंडा है मिरर में अपनी इमेज देखने का, ठीक है। ये टॉर्च पड़ेगी यहाँ पे इस मिरर पे, तो ये लाइट वापस आएगी और ये लाइट वापस आके जो ह्यूमन बीइंग के आईज पे जाएगी तो ये इसको यहाँ पे इमेज बनती हुई दिखाई देगी। तो इमेज जो है किसी भी पॉलिश सरफेस पे पड़ने से लाइट रिफ्लेक्ट करता है, उस लाइट से Reflection से ही क्या बनती है, इमेज का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। Thanks for watching. आज के लिए इतना ही था। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। आपको लाइट का और Reflection का प्लस में मिरर के वर्क का फंडा क्लियर हो गया होगा। तो चलिए मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you so much, keep smiling.